नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज हम देखेंगे IGNOU MA हिंदी का जो Assignment है, जिसे कि सत्रीकार कहा जाता है एम एच डी फोर का। मतलब प्रोग्राम आपका एम ए है, जिसका कोड है M H D, M A Hindi का, एम ए हिंदी का, IGNOU MA हिंदी का कोड क्या है, एम एच डी, और कोर्स कोड है एम एच डी जीरो फोर या फिर एम एच डी फोर, और इसका शीर्षक है नाटक एवं अन्य गद्य विधाएँ। तो जुलाई 2023 में जिनका एडमिशन था उन्हें मार्च तक जमा करना है, मतलब यहाँ अप्रैल भी दिया रहता है, लेकिन आप मार्च तक देखेंगे अधिकतर Assignment में तो लिखा रहता है इकतीस मार्च, यहाँ पे हालांकि अप्रैल देता है और हालांकि लास्ट में डेट बढ़ा के अप्रैल करता भी है, लेकिन आप लोग इकतीस मार्च तक ही जमा करने की कोशिश कीजिएगा। इसमें क्या होता है कि आप टेंशन फ्री हो जाएंगे। दूसरा, आपका रिजल्ट भी जल्दी आएगा। जो लेट जमा करता है उसका रिजल्ट भी लेट चढ़ता है, यह देखा गया, आगे पीछे रिजल्ट आता है। पहले जमा कर देंगे, आराम से रिजल्ट आ जाएगा, टेंशन फ्री रहेंगे। डेट पता नहीं नहीं बढ़ाए तब, हालांकि बढ़ाता है, फिर भी आप उसके भरोसे तो नहीं रहेंगे ना। आप बहुत फंसे हैं, काम है, नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, तब आप लेट भी कर सकते हैं, लेकिन इकतीस मार्च पूरी कोशिश करिए, उससे पहले जमा कर दें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हिंदी साहित्य से जुड़े हम विभिन्न चीज़ें आपके सामने लाते रहते हैं, तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर भी कीजिए। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। पाठ्यक्रम के सभी खंडों पर आधारित है। 2023-24 इसलिए लिखा है कि जुलाई 2023 और जनवरी 2024 दोनों सत्रों में जिन्होंने एडमिशन लिया है उनके लिए Assignment है। जुलाई 2023 वालों को मार्च 2024 तक Assignment जमा करना है। उनका परीक्षा जून 2024 में होगा, जबकि 2024 जनवरी 2024 सत्र में एडमिशन लेने वाले को सितंबर 2024 तक Assignment जमा करना है और उनका पेपर दिसंबर 2024 में होगा। कुल अंक सौ है और यहाँ पे संदर्भ सहित व्याख्या करना है। चार क्वेश्चनों का होगा, चच्चर नंबर का होगा। तो यहाँ पे देखते हैं, चूरन सभी महाजन खाते, संदर्भ सहित व्याख्या करना है। क वाला यही है, चूरन सभी महाजन खाते जिससे जमा हजम कर जाते, जिससे जमा हजम कर जाते, चूरन खाते लाला लोग जिसकी अकिल अजीरन लो रोग, चूरन खावे एडिटर जा जिनके पेट पचे नहीं बात, चूरन साहेब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, चूरन पुलिस वाले खाते सब कानून हजम कर जाते। बाकी ख का है कई, बाकी ख का एक मिनट, बाकी ख का है कई कई दिनों के लिए अपने को उससे काट लेती हूँ, पर धीरे धीरे हर चीज़ फिर उसे ढर्रे पर लौट आती है। सब कुछ फिर उसी तरह होने लगता है जब तक कि हम जब तक कि हम नए सिरे से उसी खो में नहीं पहुंच जाते। मैं यहीं आती हूँ, मैं यहाँ आती हूँ, यहाँ आती हूँ तो सिर्फ इसलिए कि ग है, मतलब इसका संदर्भ सहित व्याख्या करना है, आपको लिखना है। यहाँ पे संकेत लिख देंगे कई कई से लेके इसलिए तक, और इसके बाद संदर्भ लिख देंगे कि कहाँ से है, इसके रचयिता कौन है, लेखक कौन है, फिर प्रसंग लिख देंगे इसमें क्या कहा गया है, फिर इसकी व्याख्या कर देंगे। फिर बाद में लिख देंगे महत्वपूर्ण बिंदु या फिर लिख देंगे काव्यगत विशेषताएं, या फिर गद, गद्य की रचना है तो फिर इसमें आप लिख देंगे कि गद्य रचना की विभिन्न इसमें क्या रही महत्वपूर्ण पंक्तियाँ, महत्वपूर्ण बातें, ठीक है, विशेषताएं, गद्य की विशेषताएं। अगला है लोहा बड़ा कठोर होता है, कभी-कभी वह लोहे को भी काट डालता है, कहा जाता है लोहा लोहे को काटता है। ओह भाई मैं तो मिट्टी हूँ, मिट्टी जिससे, मिट्टी जिसमें से वे सब निकलते हैं। मेरी समझ में तो मेरे शरीर की धातु मिट्टी है, जो किसी के लोभ की सामग्री नहीं है, और वास्तव में उसी के लिए सब धातु अस्त्र बनकर चलते हैं, लड़ते हैं, जलते हैं, टूटते हैं, फिर मिट्टी हो जाते हैं। इसलिए मुझे मिट्टी समझो, धूल समझो। घ है यह आत्महत्या होगी प्रतिध्वनि इस पूरी संस्कृति में, दर्शन में, धर्म में, कलाओं में, शासन व्यवस्था में आत्मघात होगा, बस अंतिम लक्ष्य मानव का। अगला है दूसरा क्वेश्चन है, अंधा युग के चरित्र की प्रतीकात्मकता का उल्लेख करते हुए नाटक में वर्णित मूल्य संघर्ष की प्रासंगिकता बताओ। तीसरा है लोभ और प्रीति निबंध के भावों का विवेचन करते हुए शुक्ल जी की मनोभाव संबंधी अवधारणाओं पर अपना मत प्रस्तुत कीजिए। अगला है चौथा क्वेश्चन, हिंदी जीवनी साहित्य में कलम का सिपाही एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। दस नंबर का है। पांचवा है अदम्य जीवन की विषय वस्तु के प्रति लेखकीय दृष्टिकोण का को सो उदाहरण मतलब उदाहरण सहित विश्लेषण कीजिए। छठवां है आपको टिप्पणी लिखना है, टिप्पणी लिखना है आपको, ठीक है। यह आपका पाँच पाँच नंबर का है, चार पे टिप्पणी लिखना है, चार है मतलब चार का चारों पे लिखना है। तांबे के कीड़े की प्रतीक योजना बताना है। साक्षात्कार और ऑक्टेवियो पॉज पर आपको टिप्पणी करना है। धोखा और धोखा निबंध का प्रतिपाद्य, इस पे टिप्पणी लिखना है। धोखा निबंध, ठकुरी बाबा के चारित्रिक विशेषताएं, इस पे आपको लिखना है। किसका है उसके बारे में लिखेंगे, फिर उस पर उसकी क्या मूल विशेषताएं हैं उसको आप लिखेंगे। सभी चारों में, जैसे ठकुरी बाबा महादेवी वर्मा का है तो उनका जिक्र करते हुए और इसके विशेषताओं पर टिप्पणी लिखेंगे। छोटा रहेगा, एक पेज में रहेगा, दस नंबर वाला तीन चार पेज में आपका हो जाएगा। बाकी संदर्भ सहित व्याख्या आपका एक दो पेज में तो ख़त्म ही हो जाता है, कम से कम मान लीजिए दो पेज में, तीन पेज में भी जा सकता है, दो पेज में जाता है कम से कम। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो। लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए।